Welcome to Englishscholar YouTube channel. इस वीडियो में आप MP board class 8 से जुड़े हुए सवालों के आंसर जानेंगे, जैसे क्या 8th class बोर्ड है, क्या पेपर आपके स्कूल में होंगे, क्या क्वेश्चन बुक से आएंगे, लर्निंग आउटकम क्या होते हैं, पेपर का लेवल कैसा रहेगा, बिना पढ़े हुए क्वेश्चन के आंसर कैसे लिखें, प्रोजेक्ट वर्क कैसे तैयार करें, क्या पेपर और कॉपी बोर्ड एग्जाम में अलग-अलग मिलेंगे या फिर पेपर में ही आंसर लिखने हैं। इस तरह के सभी क्वेश्चन के आंसर आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यह जानते हैं कि क्या 8th class बोर्ड है। इस क्वेश्चन का आंसर हम सप्लीमेंट्री वाली वीडियो में दे चुके हैं। यदि आपने नहीं देखी है तो आप उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हैं। और हम इसमें भी आपको बता रहे हैं कि आपकी क्लास बोर्ड रहेगी, इसका टाइम टेबल भी जारी कर दिया है, इसकी वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी उसकी, आप उसे देख सकते हैं। क्या पेपर आपके स्कूल में होंगे? अब इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं। अब तक की जानकारी के अनुसार आपके एग्जाम सेंटर पर ही होंगे, क्योंकि लगभग दो महीने पहले एमपी बोर्ड के एक यूट्यूब लाइव में एक ऑफिसर ने यह बताया था कि फिफ्थ और 8th class के बोर्ड एग्जाम के लिए
जैसे बोर्ड सेंटर्स बना के करता है उसी टाइप का होगा वो।
अलग से सेंटर बनाए जाएंगे जिन पर आपकी परीक्षाएं ट्वेल्थ और टेंथ क्लास के तरह ही होंगी।
आपके स्कूल, किसी का भी स्कूल सरकारी इलाके, उसी स्कूल में परीक्षा नहीं होगी, वो सेंटर्स होंगे उसमें।
आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि आपके पेपर आपके स्कूल में नहीं, उसके लिए सेंटर बनाए जाएंगे, लेकिन हो सकता है कि आपका सेंटर आपके स्कूल में आ सकता है, लेकिन इसकी संभावना बहुत कम रहेगी। क्या क्वेश्चन बुक से आएंगे? इसका आंसर है <clears throat> 50% क्वेश्चन आपके बुक से आएंगे और 50% लर्निंग आउटकम से आएंगे। कुछ क्वेश्चन आपकी बुक से आपको सेम टू सेम देखने को मिल जाएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन लर्निंग आउटकम पर आधारित रहेंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि आपके आंसर 50% बुक से आएंगे और 50% लर्निंग आउटकम से आएंगे। लर्निंग आउटकम क्या होता है, अब इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं। इसका मतलब यह होता है कि आप जिस क्लास में पढ़ रहे हैं उस क्लास में आपको यह आना चाहिए। जैसे कि उदाहरण के लिए आपको इंग्लिश में इंग्लिश पढ़कर समझ में आना चाहिए, तो इसके लिए आपके एग्जाम में पैसेज आएगी और आपको पार्ट ऑफ स्पीच आनी चाहिए, उसे पहचानना और चेंज करना भी आपके एग्जाम में आ सकता है। आपके पेपर में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं और ग्रामर में preposition, article, tense, narration, modals से रिलेटेड आपको लर्निंग आउटकम के तहत क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यदि आपको सभी सब्जेक्ट के लर्निंग आउटकम की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर कर बता सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जानते हैं कि पेपर का लेवल कैसा रहेगा। तो पेपर का लेवल मीडियम और इजी रहेगा, क्योंकि आपकी बोर्ड एग्जाम इसी साल हुई है, इसलिए फर्स्ट ईयर कोई भी एग्जाम हो उसका पेपर का लेवल बहुत ही इजी रहता है और आपको क्वेश्चन भी सरल देखने को मिलेंगे। अगर आप डेली स्कूल जाते हैं और आपके टीचर सभी चैप्टर को अच्छे से पढ़ाते और समझाते हैं तो आप 95% क्वेश्चन के आंसर लिख सकते हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन लर्निंग आउटकम से आएंगे, वह भी आपकी बुक से ही आएंगे और बुक से रिलेटेड ही आएंगे। आपके कोर्स से बाहर कोई से भी क्वेश्चन नहीं आएंगे। सिर्फ हिंदी और इंग्लिश में कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिनके आंसर आपको आपके मन से लिखना है। मतलब आपको अपने मन से इसलिए लिखना है क्योंकि उसमें आपकी लैंग्वेज स्किल का टेस्ट किया जाएगा कि आपको लिखना आता है या नहीं आता है। अब इसके बाद हम इस क्वेश्चन का आंसर जानेंगे कि बिना पढ़े हुए क्वेश्चन के आंसर कैसे लिखें। तो इस क्वेश्चन का आंसर यह होगा कि हर सब्जेक्ट के लिए आपको अलग-अलग तरह से मेहनत करनी है, लेकिन मैथ में आपको मेथड और कॉन्सेप्ट आने चाहिए जिससे आप कोई से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि एक मेथड से बहुत सारे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं और उन्हें आप इजी सॉल्व कर सकते हैं। इसलिए आपको मैथ में मेथड आनी चाहिए और कॉन्सेप्ट मालूम होने चाहिए जिससे आप क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। और साइंस के बुक में आपको जो चैप्टर में पढ़ने को मिलेगा उससे संबंधित ही क्वेश्चन आएंगे, कोई से भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आएंगे। साइंस में आप जो चैप्टर में पढ़ेंगे उससे संबंधित ही क्वेश्चन आएंगे। ऐसा ही सोशल साइंस में होगा। सोशल साइंस में भी आपको जो आपने पढ़ा है उससे रिलेटेड ही आएंगे। मतलब जैसे आपने किसी चैप्टर में कुछ टॉपिक के बारे में पढ़ा है तो आपके क्वेश्चन उस टॉपिक से संबंधित ही होंगे, आपकी बुक से बाहर कोई से भी क्वेश्चन नहीं आएंगे। और संस्कृत में आपका पेपर बहुत ही सरल आएगा, पूरा पेपर बुक से ही आएगा, क्वेश्चन भी आपको बुक से ही देखने को मिलेंगे। इसमें संधि, समास, विभक्तियां, कारक आदि आ सकते हैं, तो आपको इनकी तैयारी करनी है। और हम सभी सब्जेक्ट की तैयारी से रिलेटेड वीडियो डालेंगे, आप उन्हें भी देख लें। इसके बाद हिंदी और इंग्लिश के बारे में जानते हैं कि उनकी तैयारी आपको किस तरह करनी है। तो हम पहले भी बता चुके हैं कि इसमें कुछ क्वेश्चन मेंटल एबिलिटीज के भी देखे जाएंगे, जिसमें आपको क्वेश्चन आपके मन से लिखना है। मतलब इन क्वेश्चन के आंसर हर स्टूडेंट के अलग-अलग हो सकते हैं, क्योंकि वह अपने मन से लिखेगा, इसलिए। अब हम इन क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का कंक्लूजन बता दे रहे हैं कि आपको क्वेश्चन किस तरह लिखने हैं। आपको सभी बुक्स के चैप्टर अच्छे से पढ़ने हैं, उनकी समरी याद रखना है, जिससे आप इनके आंसर लिख सकते हैं। और हम एक अलग से भी वीडियो बनाएंगे कि आप क्वेश्चन के आंसर किस तरह से लिखें जो आपने क्वेश्चन पढ़े नहीं हैं, कौन से टेंस का यूज करना है, किस प्रकार के क्वेश्चन में, इससे रिलेटेड हम वीडियो डालेंगे। अब एक क्वेश्चन यह भी था आपका कि प्रोजेक्ट वर्क कैसे बनाएं, तो इसके लिए आपके टीचर आपको हर सब्जेक्ट के दो क्वेश्चन देंगे जिसमें आपको उनके आंसर लिखने हैं। इसके लिए आपको या तो मार्केट में प्रोजेक्ट बुक्स अवेलेबल हो जाएंगी, नहीं तो आप पांच रुपए की फाइल में कुछ ए फोर साइज के पेपर लगाकर उनके आंसर लिख सकते हैं। और इसमें आप आपके टीचर की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि जिन क्वेश्चन को वह देंगे उनके आंसर वह बता देंगे कि किस तरह से लिखना है। और जो इंटेलिजेंट बच्चे रहेंगे उनके टीचर, उनके लिए टीचर ट्वेंटी में से ट्वेंटी मार्क्स दे सकते हैं और देंगे। आपको प्रोजेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके टीचर से पूछने हैं, क्योंकि वह उनके आंसर सही से दे सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन आपको दिया है उसके आंसर वही सही से बताएंगे। अब इसके बाद लास्ट क्वेश्चन बचता है कि आपके पेपर में कॉपी अलग से मिलेगी या आपको पेपर में ही क्वेश्चन लिखने हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि आपको आंसर आपके पेपर में ही लिखने हैं। हर क्वेश्चन के नीचे आपको उस जगह मिलेगी जिसमें आपको उसका आंसर लिखना है। जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है तो उसके लिए आपको एक लाइन नीचे मिलेगी जिसमें आपको उसका आंसर लिखना, और थ्री मार्क्स वाले के लिए आपको थ्री लाइन या उससे ज्यादा लाइनें मिल सकती हैं। उसी तरह फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन के लिए भी आपको उतनी ही लाइनें मिलेंगी जितनी उस क्वेश्चन के आंसर के लिए आवश्यक है। आपकी प्रैक्टिस के लिए एमपी बोर्ड मॉडल पेपर देगा, वह भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे और कुछ मॉडल पेपर हम भी बनाकर आपकी प्रैक्टिस के लिए आपको प्रोवाइड कराएंगे। यहाँ पर इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो से रिलेटेड या बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड आपके मन में कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट जरूर करें। Thanks for watching.